हेलो गाज नमस्कार आई एम प्रियस विल्कम टियोर मा यूटूब चैनल प्लीच चैनल सब्सक्राइब से लाइक आफिस के लिए रेडी हो गए हैं चलेंगे आफिस और कहीं और चलना है पर अभी बताएंगे नहीं जब आफिस पहुंचेंगे तो आफिस में आप लोगों क को बताएंगे कहां चलना है आज पहले अफिस चलेंगे आफिस का कामधाम निप्ताएंगे और इसके बाद वहाँ से चलेंगे और कहीं वहां पहुंचने के वाद आप लोगों को बताएंगे आज कहां जा रहे हैं होके दों चलिए चलते हैं कर दो कर दो कि दोस्तों आफिस का काम निपड़ चुका है यहां का काम पूरा कर चुके हैं और अब यहां से आफिस से चलेंगे देदी के यहां देदी के यहां चलेंगे आज घूमने और फिर साम को घर निकलेंगे चलिए पहले चलते हैं देदी के यहां और इसके वाद साम को घर निकल तो चलिए चलते हैं जी दोस्तों कल गए थे साम को दीदी के यहां आफिस में थे आफिस से गए थे दीदी के यहां और रास्ते में इतना तेज पानी गिरने लगा कि करीब आठ साम को आठ वज गये थे वहीं पहुंचने में रास्ते में बारिस बहुत तेज हो रही थी अर देदी के हाँ गये खाना पीना खाया और इसके बाद वहां से निकले हैं करीब 9 वज causa घर आते आते हमें 10-10 बच गये थे इसलिए वहाँ इतने बारी सो रहे थी कि वहाँ की सूटिंग ही नहीं कर पाए जल्दी जल्दी में खाना पीना खाया और वहाँ से चल दिया दोस्तों यह आमका पेंड लगाये थे जो इतना बड़ा हो चुका है यह यहां से लेके यह इतना बड़ा यह करीब तीन साल पूराना पेंड है और इसको चारो तरफ से इसकी गरिमें में हमारे यहां गार नखाले इसके लिए सुरक्षा किये हुए हैं चारो तरफ से यह लकड़ी और नेगु डोगारे की पेंड लगाये हुए हैं अगल बगल से यह कुछ काटे रखे हुए हैं दिससे गाय नखाले और यह पेंड काफी उपर हो चुका है काफी बड़ा हो चुका है यह बहुत जल्दी तो नहीं पर एकाँ-दो साल में वो फ रुपाई हुई है ये सबसे लेट रुपाई होने के कारण इसके पौधे बहुत ही कमजोर हैं पूरे ये देखिए हलकि इसमें खाद का छिड़का किया गया है साइध है कि पौधे सभाल जाएं पौधों की ग्रोथ हो सकती है यूरिया जिंक जाइम सभी प्रकार किस में विटामिन्स का उपियोग किया गया है ओके गाईज सुबह के आठ बज के 25 मिनट हो चुके हैं अब चलिए नहाद होके रेड़ी होंगे और निकलेंगे सीधे आफिस अहीं तो फिर आफिस के लिए लेट हो जाएंगे वहां का काम धाम न निफ्टा पाएंगे ओके गाईज अगर ब्लाग पसंद आया हो तो प्रिएस भाई चैनल को सस्क्राइब करें सेर करें बेल आइकान प्रेस करें जल्द ही मिलेंगे नेक्स्ट ब्लाग में धन्यवाद बाई बाई